नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UP NHM ANM 5000 POST 2971 POST में से एक साथ तीन जिले का रिजल्ट घोषित हुआ है। जल्दी देखें, कहीं आप उस जिले से तो नहीं है। काउंसलिंग प्रक्रिया नियुक्ति पत्र के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी बताऊंगा। दोस्तों यह रिजल्ट कब आया मैं आप लोग को जरूर बताऊंगा, कौन कौन से जिले का रिजल्ट आया। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों मैं आप लोग को जो बता रहा हूँ दोस्तों रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ बता रहा हूँ। जो मैंने कहा था वही हुआ। मैं आप लोग से बोला था कि 15 मई के पहले या 15 मई तक जो है आप लोगों के रिजल्ट को रिजल्ट देखने को मिलेंगे जो शेष बचे हुए जिले हैं। अभी कल के ही वीडियो में मैं आप लोग को एक जो है अपडेट दिया हूँ। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए कहाँ का रिजल्ट आया हुआ है। यह देखिए दोस्तों, अलीगढ़ के अभ्यर्थी बहुत बार पूछा करते थे सर अलीगढ़ का रिजल्ट कब आएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर chief medical officer district health society district Aligarh 6 तारीख की डेट में दोस्तों शाम को आया है। लगभग मान के चलिए कि ये शाम में अपडेट आया था, जो रिजल्ट मैं शाम को जो है आप लोग को अपडेट नहीं दे पाया। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूं कि यह देखिएगा selection of ANM through document verification process under NHM। देखिए दोस्तों फाइनल रिजल्ट है, जो अभ्यर्थी सिलेक्ट हो गए हैं जाकर ये अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिर से वहां पर कराकर नियुक्ति पत्र ले लें। यहां पर मैं बता रहा हूं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट बता रहा हूं। इसमें सबसे पहले नंबर पर कुमारी शिवानी शर्मा जी हैं सिलेक्टेड। इसमें बहुत से अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं जितनी सीटें थीं। तो दोस्तों लगभग 30 कैंडिडेट यहाँ तक देख सकते हैं, 30 कैंडिडेट जो है सिलेक्ट हुए हैं। लास्ट नंबर पर है कुमारी डोली सेंगर जो है। तो सभी अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों, बहुत बहुत बधाई हो। और वेटिंग लिस्ट भी दोस्तों निकली हुई है, वेटिंग लिस्ट भी क्लियर होगी, आप लोग घबराएं ना। दूसरा रिजल्ट मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कहाँ का रिजल्ट है। यह देखिए दोस्तों दूसरा रिजल्ट जो है लखनऊ से आया है। मैं कल ही बताया था कि जो अभ्यर्थी लखनऊ के आसपास से हैं या लखनऊ से, वह एक बार ज़रूर जो है जानकारी जाकर एनएचएम ऑफिस पर लें। लेकिन दोस्तों एनएचएम ऑफिस में जानकारी लेने से पहले ही देखिए यहाँ पर जो है आपको रिजल्ट देखने को मिल गया है। जो अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं उन लोग को बहुत बहुत बधाई हो। देखिए दोस्तों 4 अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं और वेटिंग लिस्ट भी निकली है। पहले नंबर पर कुमारी बबली जी हैं और यहाँ पर दोस्तों 2 सीटें जनरल की थी, एक ओबीसी की और एक एससी की। लखनऊ की बात कर रहे हैं दोस्तों। और यहाँ पर वेटिंग लिस्ट भी निकली गई है, निकाली गई है। वेटिंग लिस्ट भी क्लियर होगी, आप लोग घबराएं ना। दोस्तों तीसरा रिजल्ट मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, यह है कानपुर देहात का chief medical officer district health society district Kanpur Dehat. 6 तारीख में ये भी रिजल्ट आया। तीन रिजल्ट, तीन जिले के रिजल्ट एक साथ आप लोग को देखने को मिले हैं। जितने अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं बहुत अच्छी बात है। वो लोग जाकर एनएचएम ऑफिस जो जिले का होता है दोस्तों वहाँ पर जाकर सीएमओ ऑफिस पर जाकर अपना डॉक्यूमेंट एक बार फिर से चेक करवा कर जो है सबमिट करके अपना नियुक्ति पत्र लें, जल्दी लें दोस्तों। जो भी अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं अलीगढ़ से लखनऊ से, कानपुर देहात से। बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे थे सर कानपुर देहात का रिजल्ट नहीं आएगा। देखिए दोस्तों, कानपुर देहात का रिजल्ट आ गया। जो अभ्यर्थी कानपुर देहात से सिलेक्ट हुए हैं बहुत बहुत बधाई हो उन लोगों को। पहले नंबर पर जो है अंजलि राठौर जी हैं और दोस्तों इस तरह जो है नौ अभ्यर्थी सिलेक्ट हुए हैं। दोस्तों यूपी एनएचएम की तरफ से तीन जिले का रिजल्ट आया है, अभी कुछ और जिले का रिजल्ट बचा हुआ है, लगभग उन्नीस जिले का रिजल्ट बचा है, वो भी आप लोग को पंद्रह तारीख के पहले पहले या पंद्रह तारीख तक देखने को मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों अक्सर क्या होता है, स्टाफ की कमी के कारण जो है सब यह लेट लपेट हो रहा है, अप्रूवल के कारण होता है। बहुत से अभ्यर्थी कमेंट के माध्यम से पूछ रहे थे सर यह जो है अप्रूवल कहाँ से मिलता है। तो दोस्तों अप्रूवल जो होता है, मैं आप लोग को बार बार यही बताता हूँ कि जब आयोग जांच कर देता है, फाइनल रिजल्ट बनाकर रख देता है, तो अप्रूवल गवर्नमेंट से लेना पड़ता है कि सर हमारा रिजल्ट तैयार हो गया है, रिजल्ट हम आउट कर सकते हैं कि नहीं। तो गवर्नमेंट की तरफ से जब अप्रूवल मिलता है तभी जाके कुछ जो है होता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में जितनी अपडेट बताया हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।